हाउ टू रिमूफ पॉप अप्स एड औन यों एंड्रोइट फॉन आज की वीडियो में इस मैथोड को किस तरीके से अप्लाई करना है 2020 में यही मैं आपको बताना रहो वैसे बिंग एंड्रोइट यूजर यह हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है कि अगर हम एंड् आप्लिकेशन हो यहां को रैंडम सी वेबसाइट हो अप्लिकेशन अगर हम देखे तो जब यहां को एंड्रोइट इस्टॉल करते है श्पेशली अर्निंग अप्लिकेशन को तो वहां पर हमें कई सारे अन्नेसेसरी आड्स देखने को मिलता है जो कि डेवलोपर उसमें बिने क्लिक किया तो यहां पर यह एड आना यहां पर स्टार्ट हो जाता जो कि कहीं न कहीं हमारे लिए बिंग यूजर इरिटेशन होता है एड आना इट्स ओके बट जो हमारे लिए यूशिवल एड्स वह अगर आते हैं तो फिर माइड भी हम उस पे अपना गेनर से वह इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए प्लेस्टोर से ऐसी अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं जो कि एड्स ब्लॉक करती है बट तो बी होनेस्ट यहां पर यह सारी के सारी 90 परसें अप्लिकेशन फेक होती है जो आपको बिल्कुल भी आड्स ब्लॉक क के पास चले जाता है तो यहां पर अगर आप जैनुवली जैनुवली अगर आप एड्स ब्लॉक करना चाहते तो आपको यहां पर कोई भी आप्लिकेशन इंस्टॉल करने के जरुवत नहीं है आप इसले अपने एंड्रोइट मोपाल में कुछ सेटिंग अगर आप अप्लाइ यहां पर आपको क्लिक करने के बाद स्क्रोल डाउन करना है और यहां पर आपको एक सेटिंग भी लेगा आपको क्लिक करना है अब जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दिन इसके बाद आपको कैटेग्री जो होगी कि आपके मोबाइल पर आपको कौन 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 से कैटेग्री के आड्स शो कर रहा है गूगल यह रहा वो सारा का सारा कैटेग्री यह सारे वो कैटेग्री से जिसके बेस पर आपको गूगल आड्स शो कर रहा है इस टॉपिक के रिलेटर यह गूगल ऐ हर एक activity को track करते क्या Google पर क्या search करते कौन से website पर विजिट करते उसके बेस पर आपको Google target करता है फिर आपको टापिक के related ads सर्फ परता है तो आपको कई सरे categories मिल जाते तो आपको अगर कोई categories के ads नई चीए तो आप उन्हें यहां पर one by one turn off भी कर सकते तो आपको उस category के related कोई भी ads गुगल शो नहीं करेगा लेकिन यहां पर ads हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी भी होते कभी कभी sometimes जो mobile के related है यह तो श्पेशली property के related new property launch के related है वो सारी ads हमारे लिए useful होते तो जो आपके interest है interest based पर आप ads को यहां पर set कर सकते जो unnecessary ads के category से उन्हें आप turn off कर सकते जिससे की Google आपको उस type के ads दिखाना बन करतेगा और यह एक general method है जिसकी help से आप जो ads है उन्हें block कर सकते अपने Google अपने android mobile में और भी without any application so that's it all about तो इसी तरह के साथ 2020 में इस method का use करके ads को block कर सकते हैं so this will help you in 2020 and in future as well thanks for watching